हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। और आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं रेलवे का प्रीवियस क्वेश्चन का टॉपिक वाइज डिस्कशन। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि भार का एसआई मात्रक क्या है। तो भार का एसआई मात्रक न्यूटन होता है। सबसे पहले जान लें कि भार होता क्या है। तो किसी वस्तु पर उसके ग्रह द्वारा लगाया गया गुरुत्वाकर्षण बल को भार कहते हैं और भार को हम लोग डब्लू से सूचित करते हैं और डब्लू बराबर होता है एम जी। एम का मतलब द्रव्यमान और जी का मतलब ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, गुरुत्वीय त्वरण, जिसका मान होता है 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। और भार और द्रव्यमान में अंतर क्या होता है? भार सभी जगह चेंजेबल होता है, सब जगह इसका अलग अलग वैल्यू होता है। जहाँ जिस, जिसका गुरुत्वाकर्षण बल जहाँ ज़्यादा होगा वहाँ भार ज़्यादा होगा, और जहाँ गुरुत्वाकर्षण बल शून्य होगा वहाँ भार शून्य होगा। लेकिन अगर बात करें द्रव्यमान m का, तो m अचर होता है और इसका मात्रक होता है केजी, किलोग्राम। भार एक भार एक सदिश राशि है, जबकि द्रव्यमान अदिश राशि है। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो हमारा अगला क्वेश्चन आ गया है, संवेग की इकाई क्या है। तो सबसे पहले हम जान लें कि संवेग क्या है। तो संवेग हमें यह बताता है कि कोई वस्तु किसी दूसरी वस्तु से कितनी तीक्ष्णता से टकराएगी या कितनी जोर से टकराएगी, यह हमें संवेग बताता है। और आवेग, आवेग को हम कहते हैं इम्पल्स। आवेग हमें यह बताता है कि कोई वस्तु किसी दूसरी वस्तु से कितना समय में कटाए, समय में टकराएगी, यह हमें आवेग बताता है। ऐसे संवेग में परिवर्तन की दर को ही हम आवेग कहते हैं। अगर बात करें संवेग का, तो संवेग को हम सूचित करते हैं P से। संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुने वेग। तो द्रव्यमान का मात्रक होता है केजी और वेग का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड। तो इस हिसाब से इसका आंसर होगा केजी मीटर प्रति सेकंड, ऑप्शन नंबर दो। हमारा अगला क्वेश्चन है, उद्योग में शक्ति की इकाई क्या होता है। शक्ति को हम डिनोट करते हैं पी से, पावर। शक्ति बराबर होता है डब्लू बटा टी। और शक्ति का परिभाषा होता है, कार्य करने की दर को हम शक्ति कहते हैं और कार्य करने की क्षमता को हम ऊर्जा कहते हैं। एक तो शक्ति का इकाई होता है वाट, ठीक है। और दूसरा जो इकाई होता है कार्य वर्क का जो हमारा मात्रक होता है वो होता है जूल, और समय का जो मात्रक होता है वो होता है सेकंड। तो एक दूसरा मात्रक होता है जूल प्रति सेकंड। तो एक पहला मात्रक होता है वाट और दूसरा मात्रक क्या होता है जूल प्रति सेकंड। अगर बात करें कुछ शक्ति के बारे में विशेष, तो एक हॉर्स पावर बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट, ये ब्रिटिश में है। और एक मीट्रिक टन होता है, एक मीट, एक हॉर्स पावर एक मीट्रिक में होता है सात सौ पैंतीस पॉइंट फाइव, ये ब्रिटिश पद्धति में होता है सात सौ छियालीस वाट और मीट्रिक पद्धति में होता है सात सौ पैंतीस पॉइंट फाइव एक हॉर्स पावर बराबर। तो चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है ध्वनि की इकाई क्या है। ध्वनि को मापने के लिए हम डेसिबल एकक यूनिट का या डेसिबल यूनिट का प्रयोग करते हैं। आवृत्ति हर्ट्ज होता है आवृत्ति का मात्रक, ओम होता है प्रतिरोध का मात्रक, और वोल्ट होता है विभव या विभवांतर का मापक। अगला क्वेश्चन है विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है। सबसे पहले यह जानेंगे कि विद्युत आवेश होता क्या है। जब दो पदार्थों को आपस में रगड़ते हैं तो इनमें जो आकर्षण करने का गुण आता है इसे ही हम विद्युत आवेश कहते हैं। और विद्युत आवेश दो प्रकार के होते हैं, पॉजिटिव और निगेटिव, धनात्मक और ऋणात्मक। इनका यह नाम बेंजामिन फ्रैंकलिन ने यह नाम दिया था। यह एक अमेरिकी वैज्ञानिक थे, इन्होंने ही धनात्मक और ऋणात्मक नाम दिया था। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक होता है कूलाम। वोल्ट होता है विभव या विभवांतर का मात्रक वोल्ट होता है। केल्विन विद्युत धारा का मात्रक होता है, विद्युत धारा का मात्रक केल्विन होता है और द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम होता है।